बच्चों, आज हम इस वीडियो में कक्षा 9वीं के गणित विषय के अंतर्गत सत्र 2023-24 की अर्धवार्षिक एवं वार्षिक परीक्षाओं के अंतर्गत निदानात्मक कक्षाओं हेतु जो मॉड्यूल जारी किया गया है उसमें दिए गए अध्याय दो बहुपद के अंतर्गत वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न क्रमांक एक, सही विकल्प चुनकर लिखना है। निम्नलिखित में से कौन सा एक बहुपद है? तो यहाँ पे बच्चों ध्यान देने वाली बात यह है कि यदि एक्स की घात ऋणात्मक और एक्स की घात परिमेय संख्या वाली हो तो उसको हम बहुपद नहीं कहते हैं। तो यहाँ पे जो बहुपद दिया गया है इसमें सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, ये बहुपद हैं, बाकी अन्य बहुपद नहीं होंगे। प्रश्न क्रमांक दो, जिसमें हमें बहुपद की घात बतानी है कि बहुपद की जो अधिकतम घात है वह चार प्राप्त हो रही है, तो इसका मतलब ये हुआ कि घात चार होगी। ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। इसके बाद तीसरा प्रश्न है, पी एक्स बराबर एक्स की घात दो ऋण दो करनी दो एक्स धन एक है तो पी दो करनी दो बराबर है। तो यहाँ पे x के स्थान पे हमें दो करनी दो रखना पड़ेगा और यहाँ जैसे हम रखते हैं दो करनी दो तो लिखेंगे इसको दो करनी दो की घात दो ऋण दो करनी दो और फिर दो करनी दो कोष्टक में लिखेंगे, धन एक लिखेंगे। इसके बाद हम इसे सरल करते हैं तो दो दूनी चार दूनी आठ प्राप्त हो जाएगा और यहाँ से भी हमें आठ ही प्राप्त होगा और धन एक प्राप्त होगा। इस प्रकार से हम देखते हैं कि धन एक प्राप्त हो रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि जो ऑप्शन नंबर बी है वह सही होगा, एक प्राप्त होगा इसका हल। इसके बाद चौथा है, यदि पी एक्स बराबर एक्स धन तीन है तो पी एक्स धन पी ऋण एक्स बराबर है, तो एक्स के स्थान पे ऋण एक्स रखेंगे और हम सरल करेंगे तो यहाँ पे पी एक्स अर्थात एक्स धन तीन और ऋण का गुणा कर देते हैं एक्स के स्थान पे तो ऋण एक्स धन तीन प्राप्त होगा। और इस तरीके से हम देखते हैं कि एक्स से एक्स कैंसिल हो जाता है और तीन होती छः प्राप्त होता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन डी है वह बिल्कुल सही होगा। इसके बाद चलिए छठवां प्रश्न देखते हैं। बहुपद पी एक्स बराबर दो एक्स धन पाँच का शून्यक है, तो दो एक्स धन पाँच का शून्यक ज्ञात करने के लिए हमें इसके बराबर शून्य रखना होगा। पक्षांतर करेंगे तो ऋण पाँच होगा और एक्स बराबर ऋण पाँच बटे दो होगा। तो इस प्रकार से जो ऑप्शन नंबर बी प्राप्त हो रहा है वो बिल्कुल सही है। प्रश्न क्रमांक छः, जिसमें हमें एक्स धन एक निम्नलिखित बहुपद का गुणनखंड है कहा जा रहा है, तो इसमें से हमें ज्ञात करना होगा एक्स इसमें x धन एक गुणनखंड है कि नहीं। इसके लिए बच्चों क्या करना होगा, x धन एक बराबर शून्य रखें और x का मान ऋण एक, तो जैसे ही हम ऋण एक रखते हैं तो ये सारे जितने बहुपद दिए गए हैं ये इसमें से संतुष्ट होना चाहिए, तो कोई ना कोई एक संतुष्ट होगा, अर्थात इसका मान शून्य के बराबर प्राप्त हो जाएगा। जिसका भी मान शून्य के बराबर प्राप्त होगा वह उसका एक गुणनखंड होगा। तो इसमें जो छठवें प्रश्न का हल है वह होगा बी ऑप्शन। इसके बाद आइए प्रश्न क्रमांक सात देखें, जिसमें x की घात इक्यावन धन इक्यावन को x धन एक से भाग दिया जाए तो शेषफल होगा। तो शेषफल ज्ञात करने के लिए बच्चों यहाँ पे हम यदि x धन एक का मान शून्य के बराबर रख दें तो x बराबर ऋण एक मिलेगा। और जैसे ही ऋण एक रखते हैं, ऋण एक की घात इक्यावन धन इक्यावन रखेंगे और सरल कर दें इसे तो ऋण एक की घात इक्यावन यानी ऋण एक मिलेगा और धन इक्यावन। और जैसे ही हम सरल करते हैं तो इक्यावन में से एक घटाने पर पचास प्राप्त होता है। तो पचास को हम देखते हैं कि डी ऑप्शन बिल्कुल इसका सही होगा। इसके बाद आइए प्रश्न क्रमांक आठ देखें जिसमें इसका मान ज्ञात करना है। दो दो सौ उनचास की घात दो ऋण दो सौ अड़तालीस की घात दो का मान हमें पता करना है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इसको सरल करने पर हमें यहाँ प्राप्त होगा चार सौ संतानवे के बराबर। इसके लिए आप ऐसा कर सकते हैं, x का वर्ग ऋण y का वर्ग, जैसा कि हम बता रहे हैं आपको, ऐसा आप सरल कर लें, या a का वर्ग ऋण b का वर्ग का सूत्र, तो a धन b एक कोष्टक में और दूसरे कोष्टक में a ऋण b लिख लें, और यहाँ पे a का मान दो सौ उनचास रखें, दो सौ उनचास धन दो सौ अड़तालीस कर लें, और इसी तरीके से यहाँ पे दो सौ उनचास में से दो सौ अड़तालीस को घटा दें। तो इसको जोड़ने पर देखते हैं बच्चों, यहाँ पे हमें प्राप्त होगा चार सौ संतानवे। अब चार सौ संतानवे गुणित एक प्राप्त होगा, गुणा करने पर चार सौ संतानवे प्राप्त हो जाएगा। इस प्रकार से जो ऑप्शन नंबर डी है वह बिल्कुल सही होगा। आइए बात करें हम प्रश्न नौ की, जिसमें यहाँ पे ए धन बी धन सी बराबर जीरो है, तो ए की घात तीन धन बी की घात तीन धन सी की घात तीन का मान होगा। तो यहाँ पे इसका आंसर है तीन ए बी सी। एक सूत्र है जिसमें आपको ए धन बी धन सी का मान जीरो रखना है, तो यहाँ पे इसका मान ऑटोमेटिक आपको तीन ए बी सी प्राप्त हो जाता है। चलिए बात करते हैं हम यहाँ पर बहुपद पाँच एक्स ऋण चार एक्स या दो धन तीन का मान x बराबर दो है तो होगा, तो x का मान दो रख दीजिए तो पाँच गुणे दो ऋण चार दो की घात दो धन तीन, इसे सरल कर लें तो दस ऋण सोलह धन तीन प्राप्त होगा, और यहाँ पे तेरह ऋण सोलह अर्थात ऋण तीन हमें प्राप्त हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी आपको दिखाई दे रहा है ऋण तीन, ये इसका हल होगा। चलिए बच्चों प्रश्न क्रमांक दो देखते हैं जिसमें लिखा हुआ है रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। अशून्य अचर पद की घात सदैव होती है, तो इसका आंसर होगा शून्य होती है। दूसरा प्रश्न है रेखीय बहुपद में चर की अधिकतम घात होती है, रेखीय बहुपद में एक होती है चर की घात। ये आप देख रहे हैं रेखीय बहुपद ए एक्स धन बी लिखते हैं तो एक्स की घात कितनी है, एक ज्ञात है। तीसरा प्रश्न है बहुपद एक्स की घात तीन ऋण एक्स की घात दो धन एक में एक्स की घात दो का गुणांक, तो यहाँ पे आप एक्स की घात दो के गुणांक में ऋण एक दिखाई दे रहा है तो इसको लिखेंगे हम ऋण एक होगा। प्रश्न क्रमांक चार देख रहे हैं जिसमें लिखा हुआ बहुपद एक्स की घात दो धन ग्यारह एक्स धन दस का एक गुणनखंड एक्स धन एक है। तो गुणनखंड को हम दो बार लिख रहे हैं क्योंकि घात दो दिया गया है तो दो बार लिख लिए। अब आप देखें यहाँ पे एक्स की घात दो प्राप्त करना तो एक्स का गुणा करना पड़ेगा और एक्स का एक में गुणा कर दिया तो धन एक्स हो गया। यहाँ चूंकि ग्यारह एक्स चाहिए तो हमें दस का गुणा करना पड़ेगा तो दस एक्स हो जाएगा। इसका मतलब ये हो कि एक्स धन दस दूसरा गुणनखंड यहाँ से प्राप्त हो जाएगा, तो यहाँ होगा इसका आंसर एक्स धन दस। सत्य एवं असत्य लिखना है प्रश्न क्रमांक तीन में। पहला प्रश्न है बहुपद पाँच एक पदी व्यंजक है, तो बिल्कुल यह कथन बिल्कुल सत्य है। इसके बाद अगला प्रश्न है दूसरे नंबर का, शून्य बहुपद की घात शून्य होती है तो यह कथन असत्य है। तीन दिया गया है। अशून्य अचर पद की घात परिभाषित नहीं है तो यह कथन भी असत्य है। इसके बाद चौथा प्रश्न हम देख रहे हैं जिसमें लिखा हुआ है कि सात एक्स की घात चार धन दो एक्स एक द्विघात बहुपद है। चूंकि घात चार लिखा हुआ है तो यहाँ पे ये कथन भी असत्य होगा। द्विघात बहुपद में घात दो होती है। इसके बाद पांचवा प्रश्न है कि तीन एक्स धन पाँच एक रैखिक बहुपद है तो एक्स घात एक दी गई है तो यह कथन बिल्कुल सत्य ही है। तो इस प्रकार से हम देख रहे थे सत्य असत्य वाले प्रश्नों को। इसके बाद हम बात करते हैं सही जोड़ी की। प्रश्न क्रमांक चार में सही जोड़ी बनाना है तो पहला जो सही जोड़ी बनाना है एक्स की घात आपको दी गई है तीन ऋण वाई की घात तीन, तो इसको आप मिलान कर दें यहाँ पे द ऑप्शन के साथ, ये बिल्कुल सही होगा। इसके बाद दूसरा जो है एक्स की घात तीन धन वाई की घात तीन, इसको आप मिलान कर दें सा ऑप्शन के साथ, ये बिल्कुल आपका सही जोड़ी होगी। इसके बाद तीसरा आप मिलान कर दें एक्स धन एक का शून्य बराबर शून्य रखने पर एक्स का मान ऋण एक प्राप्त हो जाता, तो बा ऑप्शन बिल्कुल सही है। इसके बाद आप चौथे प्रश्न में देख रहे हैं कि इसकी घात है, अधिकतम घात चार दी गई है, तो इसको हम ई ऑप्शन के साथ मैच कर दें। और इसके बाद बहुपद का शून्यक है तो पाँच एक्स धन दो को शून्य के बराबर रखते हैं तो एक्स का मान ऋण दो बटे पाँच प्राप्त हो जाता है। आ ऑप्शन के साथ इसको मेल कर दीजिए। इस प्रकार से ये थी आपकी सही जोड़ियाँ। इसके बाद चलिए प्रश्न क्रमांक पाँच देखते हैं जिसमें एक शब्द वाक्य में उत्तर देना है। तो पहला प्रश्न है, ऐसा बहुपद जिसमें सभी गुणांक शून्य हो तो इसे हम कहते हैं शून्य बहुपद, शून्य बहुपद। इसके बाद आप दूसरा प्रश्न देख रहे हैं जिसमें ऐसा बहुपद जिसमें केवल एक पद हो, एक पद है तो उसको हम कहते हैं एक पदी। इसके बाद आप तीसरा प्रश्न देख रहे हैं जिसमें लिखा है केवल दो पदों वाला बहुपद क्या कहलाता है, तो इसको हम कहते हैं द्विपद। इसके बाद चौथा प्रश्न है, एक घात वाले बहुपद को हम कहते हैं, तो यहाँ पे हम कहते हैं इसे रैखिक बहुपद। तो इस प्रकार से इन प्रश्नों के हल आंसर आपको देने थे। तो ये वैकल्पिक प्रश्न थे अध्याय दो के अंतर्गत, जो कि आपको समझ में आ गए होंगे। इसी प्रकार के कंटेंट्स जुड़े रहने के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।